जुस्तों क्या आपके साथ भी ऐसा हो रहा है कि जो अप election क्यूमिशन पर पर exit कर रहा हो तो आपका ऊपिना नाम का जब लिधार आहर या फिर वोटर आईटी बनवाया हुआ है आप भी अपने मुबाइल के यूज करके बना सकते हो इसके लिए सिंपल से आपका एक फोटो और अधार कार्ट के मात्याम से आप निसारी कीजिए कर सकते हो और घ्रट वैटे ही कर सकते हो यहां पर आपको कही जाना भी नहीं आउने वाला है तो यहां पर जो भी चुनास लेटेट चीजे हो बहुत फास हो रही है और इसी का फैदा उठाकर आप भी अपना वोटर लिस्ट में नाम एंट करवा सकते हो या विडियों का है वोटर आईडी कार्ड बनवा सकते हो तो सिंपल वे बात करने वाले हैं चलो आप सर्च कर दीजे वोटर हेलफ लाइन यह अप इसलिए बता रहा हूं दोस्तों कि यहां पर काफी एजी होता है वेब साइट में आप जाएंगे तो पर सर्च कर देना है प्ले स्टोर से अपको डाउन्रोड कर लेना है उसके बाद यहां पर इसको ओपिन करना है जैसे आप यहांपर open करोगे तो यहांपर आपको अपना mobile number और यहांपर password डालके इस OTP यहांपर आपको आएगा तो simple नहीं पर login कर लेना है आप जब 20 में login करोगे तो आपको यहांपर password और OTP डालना पड़ेगा तो यहांपर हमने mobile डाल दिया और password डाल दिया और यहाँपर simple हम लॉग इन कर लेते हैं जैसे आप देसकते हो कि ऊपर यहाँ पर एक OTP आ चुका है तो हम यहाँ पर OTP अपर देखते हो इसे थोड़ा स नीचे करना है और यहाँ पर क्लिक करने के बाद अगर तो से часть 7 कर देना है आप निया पर यहाँ देखते हो आपकोку dagen 7 ग access पर क्लिक कर देना है और यहां पर देज़कते हो कि यह कुछ आपसंस है एक दो तीन चार पांच और आपको इस टेप्स को फॉलो करना है तो सबसे पहले आपको अपना स्टेट जो है या फिर यूजिन टरिटेरिया उसको सेलेट कर लेना है तो यहां पर हमने अपना आपको सेलेट करना है तो आपको सिंपल से इस पर क्लिक करना है अब यहां पर देसकता अक्टूबर 2000 है तो यहां पर आपको अपना जो है डेट आप बर्थ सिंपल साइसे साइड में करके यहां पर आप देसकते हो इसको अपना डेट आप बर्थ को सेलेट कर लेना आपको license भी लगा सकते हैं लेकिन हम यहां पर आधार card का use करने वाले हैं तो simple से आप यहां पर देख सकते हो कि जो option pop click करना है तो आपको उफ्या कर देना उस पर click कर देना तो चलिए हम यहां पर आधार card को select कर लेते हैं और यहां पर दे सकते हो attached self-attested copy of document तो simple से आपको यहां पर upload का option मिलेगा तो आपको इस पर click कर देना है और gallery camera तो camera का हम यहां पर simple use करने वाले हैं और उसके बाद देख सकते हो while using this app तो simple click करेंगे और यहां पर देख सकते हो यह है हमारा आधार card तो चलिए हम अपना आधार card का photo यहां पर ले लेते हैं अधार card की photo को थोड़ा सा crop कर लेंगे जैसे आपको यहां पर अच्छा दिखेंगे उसके बाद simple से यहां पर plus का icon होगा यहां पर यहां पर तिक mark होगा तो इस पर click कर देना और यहां पर देख सकते हो प्रिवी भी ले सकते हैं लेकिन हम यहां पर कुछ नहीं करने वाए यहां पर next पर click करेंगे और यहां पर देख सकते हो please enter your personal particulars यहां पर देख सकते हो एक option दन हो चुका है दूसरे पर चालू है तो simple से यहां पर देख सकते हो उस वीडियो को आप यहां पर देख सकते हो यहां पर देख सकते हो अपना पर नाम डालने के बाद आपको पूरा नाम डालना है और यहां पर जेक्तो name in regional मतलब यह आप से पूछेगा regional मतलब यहां पर आपको auto कर देना यह ले लेगा surname of applicant if in any मतलब आगर आपका surname है तो आप surname भी अपना डाल सकते हैं surname और last name first name क्या होता है मेरे चैनल पर लेडी वीडियो पड़ा हुआ है तो आप उसको जाके देख सकते हूँ तो यहां पर चलिए अपना हम surname डाल देते हैं वैसे हमारा यहां पर surname मौरया होगा तो हमने simple से तको डाल देना है और यहां पर हमागे बढ़ेंगे और उसके बाद दे सकते हो surname of applicant in regional जैसे आप इसपे क्लिक करेंगे तो आटो ले लेगा उसके बाद दे सकते हो अधार नंबर तो simple से क्या कर देना है आपको अपना अधार नंबर डाल देना है पूछे का mobile नंबर तो आपको अपना mobile नंबर डाल देना है और यहां पर से liabilities मतलब अगर आप कोई समस्या है तो भी आप यहां पर उसको दे सकते हैं अगर आपको जो है जो है विजुल में कोई problem में deep and dub में मतलब सुनाई कम देता या पिर ऐसी कुछ disabilities है तो आप वहां पर डाल सकते हो तो आप वहां पर डालना पड़ेगा नेम आप रिलेटिव त डाल देते हैं आप भी अपने फादर को आपने सलेट किया हुआ है तो आप उनको डाल सकते हैं और यहां पर जैते हो नेम इन रिलेटिव जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो बाई आटो ले लेगा तो सिंपल से कुछ नहीं करना है लास्ट नेम आप रिलेटिव अगर न अपना अधार काट्र के तो आपकी चीज़ी आदार काट से मैश होनी चाहिए तो सिंपल से आपने जो भी अधर्रिस डालना है इसमें आप आप वो अपना अधार काट्स इलेट ही डालना दाकि आपको problem ना हो तो simple से इसको सब कुछ भर लेना है तो आप address तो अपना ही डालेंगे यहाँ पर जो चीज मैंने आपको बताई है आप उसको miss मत करना यहाँ पर नहीं तो problem भी आएगी problem का मतलब भी है कि बाद miss में आप correction भी कर सकते हैं आपका time थोड़ा waste होगा तो simple इस पर क्लिक कर देना है आप यहाँ पर दे सकते हो कुछ अगर grammatical rule या फिर मतलब कुछ जिसे address में by extra हो जाता तो आप उसको change कर सकते हो और यहाँ पर simple आपको post office आपको डाल देनी है और यहाँ पर post office यहाँ पर जो भी आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर देखिए address जैसे बाई आठो ले रहा है तो उसमें थोड़ी problem आ रहे है और यहाँ पर आपको जो pin code है आपको उसको भी डाल देना है उसके बाद यहाँ पर तहसील तालुका मंडल यह सब डालना है तो आपको जो भी है तहसील आपकी सब डिस्टिक जो होती है आपको डाल देना है तालुका में आपको जो है आपका तालुका को मैंने simple से यहाँ पर रख दिया है यह होता एड्रस तो आपको सिंपल से स्कैन करने के बाद उसकी फोटो कीचने के बाद आपको अपलोड कर देना है अपलोड करने के बाद थोड़ा से यहां पर दिसकते हो कुछ ऐसे आपको चेंजेश है तो यहां पर आप इस पर क्लिक करेंगे और यहां पर दिसकतो इसको रोल आउट करेंट एंडर्स विथ हो हुम आई रिसाइट मतलब यह पूछ रहा है सिंपल सा जिनका आप मतलब आपके फैमिली मेंबर का जो यहां पर आ लेडी वोटर लिस्ट में है तो उनका यहां पर नाम डाल लेना तो चलिए यहां पर फादर का नाम डाल देते हैं उसक पर आपको सबसे पहले अपना इस्टेट करना है अपना जो डिस्टी करना है आपको जो मतलब विलेज है वो जो टाउन है आपको सिंपल से उसको डाल देते हैं उसके बाद यहां पर आपको क्या करना है जैसे आपको टाउन आपको डालना होगा तो अगर आपके हां टाउ जैसे options आएंगे तो आपको देखिए सब कुछ पढ़ लेना है अराम से आप पढ़ लीजिएगा वैसे तो इनका ज्यादा कुछ मतलब नहीं है लेकिन यहाँ पर जैसे आप एक clear देख पा रहे होंगे यहाँ पर आपका यह नेम अफ्लिकेंट यह है उसके बाद नीचे आप प्लेस आप अप्लिकेशन तो आप यहाँ पर सिंपल्स अपना एड्रेस डाल देना जहां से आप इसको अपलाई कर रहे है उसके बाद यहाँ पर देखिए आप डन का option होएगा जैसे आप डन पर क्लिक करेंगे तो देखिए कुछ ऐसा यहाँ पर सो करेगा आपको जो ना कि मिला लेना है नहीं तो बाद में फिर आपको प्राब्लम होईगी तो फिर आप चेंजिस करने के लिए परसान हो जाओगे यहाँ पर देखिए सब कुछ हमने यहाँ पर डाल रखका है यह सब कुछ यहाँ पर सो होएगा उसके बाद देख तो कंफर्म का option होईगा तो य यहाँ पर थोड़ा मबेट कर लेते हैं जैसे आप यहाँ पर आपका प्रोसस एक बार complete होता है तो यहाँ पर आपको reference ID मिले जैसे आप यहाँ पर देख सकते हो अब इस reference ID के मादन से देख सकती हो यहाँ पर आप सणाएगा इस reference ID पर आप जैसे दुबारा इस अप में अगर आप इस पर वीडियो चाहते हैं कि हम कैसे अपना reference ID से चेक करते हैं अपना voter ID card या voter list में नाम तो आप वीडियो चाहते हैं तो comment से रूर करना